हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे dress Making ट्रेड को लेके। जो भी स्टूडेंट cits में एडमिशन लेना चाहता है 2024 में, अगर आपकी ट्रेड dress Making है तो ये वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में बेसिकली हम बात करेंगे जो आपकी ट्रेड है dress Making, उसमें कितने कॉलेज है, वहाँ पर सीटों की संख्या कितनी है और जो परिसर में कट ऑफ गया था वो क्या, क्या गया था उसको लेकर भी हम बात करेंगे। बेस्ट कॉलेज कौन सा है, cits एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, आप cits एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कैसे कर सकते हो, इन सभी को लेकर हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको करना क्या है, टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate way to right. जैसे ही आप सर्च करोगे Vijay Kalia CITS के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। देखिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने का फ़ायदा ये होता है, निमी या डीजीटी की तरफ से अगर कोई नोटिस आता है, कोई पीडीएफ है, वो सभी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाती है। ठीक है, बाकी जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर उनको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। यहाँ पर देखिए dress making trade college list, पहला कॉलेज है आपका nsti W Allahabad, यहाँ पर आपकी 75 सीट है। और डब्लू का मतलब मैं आपको बता दूँ, डब्लू का मतलब है वुमेन, यानी जो ये कॉलेज है ओनली फॉर गर्ल्स, केवल लड़कियों के लिए कॉलेज है। ठीक है, दूसरा कॉलेज है आपका nsti Agartala, यहाँ पर 25 सीट है। nsti Bengaluru में 25 सीटें हैं। nsti Indore में आपकी 50 सीट है। nsti Jaipur में आपकी 75 सीट है। nsti Kolkata में आपकी 25 सीट है। और दोस्तों आपको मैं एक और बात बता दूं, इन सभी कॉलेज में आपको हॉस्टल की सुविधा भी मिल जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट कॉलेज देखिए nsti Mumbai, यहाँ पर आपकी 50 सीट है। nsti Noida में भी आपकी 50 सीट है। nsti Panipat में आपकी 25 सीट है। nsti Trivandrum में आपकी 25 सीटें हैं। nsti Tura जो मेघालय में है, यहाँ पर आपकी 25 सीट है। nsti Vadodara में आपकी 25 सीट है। और nsti Kanpur जो लड़के और लड़कियाँ दोनों के लिए है, वहाँ पर आपकी 50 सीट है। ये आप देख सकते हो, इन सभी में भी आपको हॉस्टल की सुविधा मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं जो स्टूडेंट cits एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी अपनी अच्छे से करना चाहता है, उसके लिए आप हमारी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, उससे आप अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर पाओगे। इस मेंबरशिप में आपको क्या क्या मिलेगा उसको लेकर भी हम बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो cits entrance exam membership, इसमें बेसिकली आपको जो ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन है उसकी पीडीएफ मिलेगी, दूसरा ट्रेड टेस्ट रहेंगे, तीसरा नॉन टेक क्वेश्चंस की पीडीएफ रहेगी जो पिछले वर्षों में पेपर हुए है, चौथा काउंसलिंग पर्सनल गाइडेंस, यानी जब आपका रिजल्ट आ जाएगा cits एंट्रेंस एग्जाम का, उसके बाद आपकी काउंसलिंग होगी, को आपको कॉलेज चॉइस करना पड़ेगा, तो उस टाइम आपको प्रॉपर गाइड किया जाएगा जिससे आपको आसानी से कॉलेज मिल जाए, कोई प्रॉब्लम वहाँ पर ना हो। ठीक है, तो यही सभी कुछ इस मेंबरशिप में रहने वाला है। मेंबरशिप आपको हेल्पफुल करेगी cits एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी से लेकर फाइनल एडमिशन होने तक। तो जो भी स्टूडेंट मेंबरशिप ज्वाइन करना चाहता है वो सिंपली व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकता है।
अब यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट itot न्यू, न्यू का मतलब ये पिछले दो वर्षों से कॉलेज ओपन हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये है गवर्नमेंट itot निजामाबाद, यहाँ पर 25 सीट है और ये आपका तेलंगाना में है, ठीक है। और यहाँ पर हॉस्टल की फैसिलिटी आपको नहीं देखने को मिलेगी, इस बात का भी ध्यान रखना। अब Qualification की बात कर लेते हैं। Qualification में देखिए अगर आपने डिग्री या डिप्लोमा, डिप्लोमा कम से कम दो साल का, ठीक है, किस में कर रखा है, costume designing and dress making में अगर कर रखा है, फैशन डिजाइनिंग में, फैशन टेक्नोलॉजी में, अपैरल टेक्नोलॉजी में, गारमेंट फैब्रिकेशन टेक्नोलॉजी में अगर डिग्री डिप्लोमा कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, या फिर आपने iti कर रखा है dress Making में तब भी आप इसके लिए एलिजिबल हो। आगे बढ़ते हैं, आप Cutoff की बात कर लेते हैं। देखिए अगर मैं पिछले साल की बात करूं, जिन भी स्टूडेंट के 50 प्लस मार्क्स थे सभी को कोई ना कोई कॉलेज मिल गया था, किसी को कोई दिक्कत नहीं आई थी, इससे कम पे मिल गया था। अगर मैं बात करूं जैसे नॉर्थ ईस्ट के कॉलेज है, nsti Agartala, nsti Tura, तो वहाँ पे जो Cutoff है वो थोड़ी कम जाती है। लेकिन अगर नॉर्थ की बात करूँ मैं खासकर nsti Noida हो गया, nsti Panipat Allahabad, यहाँ पर मेरिट काफ़ी हाई जाती है। अगर आपको अपनी पसंद का कॉलेज चाहिए, पास का कॉलेज चाहिए, तो उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप अप्रोक्स सेवेंटी मार्क्स लेके आते हो तो आपको ईजिली फर्स्ट चॉइस में कॉलेज मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। कोशिश करो, अगर आप अच्छे मार्क्स लाओगे तो डेफिनेटली कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अब बात कर लेते हैं बेस्ट कॉलेज। बेस्ट कॉलेज कौन सा है? देखिए बेस्ट कॉलेज जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया, बेस्ट कॉलेज जो भी आपके नियरेस्ट nsti है वही आपके लिए बेस्ट रहने वाला है, ठीक है। पास में जो भी nsti मिल जाए, जो भी आपको अच्छा लगे, वही आपके लिए बेस्ट है। अब बात कर लेते हैं भाई CITS entrance exam का पैटर्न और प्रिपरेशन कैसे कर सकते हो। तो देखिए जो CITS entrance exam है उसका पैटर्न आपका क्या रहेगा। देखिए जो CITS entrance exam होगा उसमें आपके हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन आपके जो ट्रेड थ्योरी है उससे आएंगे, और ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आपका जो नॉन टेक पोर्शन है मैथ और रीजनिंग का वहाँ से आएंगे, ठीक है। क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आते हैं। तो ये कुछ आपका एंट्रेंस एग्जाम का पैटर्न रहेगा। अगर आप CITS entrance exam की तैयारी अपनी अच्छे से करना चाहते हो तो उसके लिए आप हमारी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली इस व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट करना है, seven nine zero six eight zero six seven two one, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो।